नमस्कार दोस्तों, मैं निखिल। अगर आप UPSC, NTA NET, state public service commission जैसे कि Bihar public service commission, Chhattisgarh public service commission, Uttar Pradesh public service commission, इसके अलावा अगर आप स्टेट नेट जो होता है आपका वो, या फिर बीए और एमए की तैयारी दर्शन शास्त्र से कर रहे हैं तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारे नंबर दिए हुए हैं। हम 2012 से, जी हाँ 2012 से ऑनलाइन philosophy पढ़ा रहे हैं, तो जिस भी किसी विद्यार्थी को आवश्यकता हो वो हमसे बात कर सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त निखिल। एक बार फिर से हम एकत्रित हैं यहाँ पर। आपका जो UPSC 2022-23 का जो एग्जामिनेशन होने वाला है मेंस का, मैंने आपसे कहा था कि हम कोशिश करेंगे बहुत ही कम अल्फाज के अंदर, बहुत ही कम शब्दों के अंदर हम अपनी philosophy के सेक्शन को रिवाइज करें, रिवीजन की हम एक प्रयास करेंगे। आपने पढ़ा हुआ बहुत कुछ है, आपने बहुत सारी किताबें पढ़ ली है, बहुत सारी क्लासेस ले ली है आपने। अब कोशिश की जाए कि उसको रिवाइज कैसे किया जाए। और जब रिवीजन किया जाता है तो रिवीजन बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए, रिवीजन तो बहुत शॉर्ट एंड स्वीट होना चाहिए। तो आज हम शुरू करेंगे आपके नास्तिक दर्शन को, चार्वाक, जैन और बुद्ध को। तीनों philosophy को हम कम से कम समय के अंदर रिवाइज करने की कोशिश करेंगे। पहली बात, नास्तिक दर्शन वो नहीं है जो ईश्वर को माने या ना माने। इंडियन philosophy के अंदर जिसको आप atheist कहते हैं, जिसको आप नास्तिक कहते हैं, वहां ईश्वर नहीं है, वहां है वेद। वेदों पर जो विश्वास करता है वो कहलाता है आस्तिक, जिसको आप theist कहते हैं। और जो वेदों पर विश्वास नहीं करता वो कहलाता है नास्तिक। नास्ति च वेदम, जो वेदों को नहीं माने, जो वेदों के एग्जिस्टेंस को नहीं माने, जो वेदों की नॉलेज को एक्सेप्ट ना करे, वो कहलाता है नास्तिक। इंडियन philosophy में चार्वाक, जैन और बुद्ध तीन ऐसे फिलोसफर हुए हैं या तीन ऐसी फिलोसफिक स्कूल्स हुई है जिन्होंने पूर्ण रूप से वेदों को इग्नोर कर दिया। हालांकि इसमें मैं दो कैटेगरी करता हूं कि आप चार्वाक को अलग पढ़िएगा और जैन और बुद्ध को अलग पढ़िएगा। शुरू करते हैं चार्वाक के साथ। चार्वाक दर्शन इंडियन स्कूल ऑफ philosophy का एकमात्र, एकमात्र कंप्लीट मैटरलिस्टिक और कंप्लीट atheist philosophy है। ये पूर्णतः भौतिकवादी है और पूर्णतः नास्तिक है। मैं 100% की बात कर रहा हूं, ध्यान रखिएगा। जब मैं पूर्णतः कह रहा हूं तो ये 100% है।
यहां ऐसा नहीं है कि वेदों के ईश्वर को नहीं माना गया, वेदों की आत्मा को नहीं माना गया और खुद की आत्मा और खुद के ईश्वर का निर्माण किया गया, नहीं। इन्होंने कहा जो नहीं दिखता उसका एग्जिस्टेंस नहीं है। चार्वाक की फिलॉसफी का बेस जो है, जो केंद्र जो है, वो सिर्फ इसी पर बेस्ड है, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम। और प्रत्यक्ष ही एकमात्र प्रमाण है, प्रत्यक्ष के अलावा कोई प्रमाण नहीं है। जब भी आप चार्वाक को पढ़ें, आप चार्वाक को इसी पॉइंट से पढ़िएगा। मैं कहता हूं चार्वाक ने अनुमान को क्यों नहीं माना? क्योंकि उसका प्रत्यक्ष नहीं होता। मैं कहता हूं चार्वाक ने ईश्वर को क्यों नहीं माना? क्योंकि उसका प्रत्यक्ष नहीं होता। मैं कहता हूं चार्वाक ने वेदों को क्यों नहीं माना? क्योंकि चार्वाक कहते हैं वेद शब्दों पर निर्भर है। शब्द और अनुभव के कारण वेदों का निर्माण हुआ और शब्द और अनुभव का प्रत्यक्ष नहीं किया जा सकता। मैं किसी और के एक्सपीरियंस से मेरी लाइफ कैसे जी सकता हूं? मेरी लाइफ मेरी लाइफ है, आपकी लाइफ आपकी लाइफ है, तो मैं वेदों को भी एक्सेप्ट नहीं करता, स्वीकार नहीं करता। मैं कहूं कि चार्वाक ने स्वर्ग और नरक को क्यों नहीं माना? क्योंकि उसका प्रत्यक्ष नहीं होता। मैं कहूं चार्वाक ने धर्म और मोक्ष को क्यों नहीं माना? क्योंकि उसका भी प्रत्यक्ष नहीं होता। चार्वाक एक ऐसा दर्शन जो आपको समझाता है कि वास्तविकता के अंदर जीना किसे कहते हैं, भौतिकता के अंदर जीना किसे कहते हैं। चार्वाक कहते हैं ये भौतिकवाद है, ये मेटलिज्म है जिसे आप कहते हैं, जिसको आप गलत तरीके से पढ़ते हैं। चार्वाक कहते हैं भौतिकवाद में जीना सीखिए, क्योंकि अगर आप नहीं जिएंगे तो कोई और जिएगा। आपके सामने एक मिठाई रखी हुई है, आप नहीं खाएंगे तो कीड़े मकोड़े खाएंगे, उसमें फंगस लग जाएगा, जीवाणु, वायरस, बैक्टीरिया, कोई ना कोई तो उसे खाएगा, ये कंफर्म है। जो बन गया उसका कंज्यूम करने वाला भी बन गया, उसका कंज्यूमर भी पैदा हो गया, उसका कंजप्शन तो होगा, उसकी खपत तो निश्चित है, तो क्यों ना उसे आप खा लें। और अगर आप नहीं खाते हैं तो प्लीज ज्ञान मत दीजिए कि इसे नहीं खाना चाहिए, क्योंकि आप ज्ञान इंसानों को दे सकते हैं, बैक्टीरिया, वायरस, जीवाणु, ये वो, इन्हें आप ज्ञान नहीं दे सकते, ये तो खाएंगे, चाहे वो सात्विक हो चाहे वो तामसिक हो, चाहे वो सही भोजन हो चाहे गलत भोजन हो, चाहे ताजा हो चाहे सड़ा हुआ हो, कोई ना कोई तो उसे खाएगा। चार्वाक दर्शन की जो ज्ञान मीमांसा जिसे आप कहते हैं, एपिस्टेमोलॉजी आप जिसे कहते हैं, वो कंप्लीटली प्रत्यक्ष के ऊपर निर्भर है, प्रत्यक्ष के ऊपर बेस्ड है, जिसको आप परसेप्शन कहते हैं। इनकी जो मेटाफिजिक्स है, जिसके अंदर इन्होंने विश्व का, संसार का, इन सब चीजों के ऊपर इन्होंने बात की है, वहां पर पहली बात, वहां पर इन्होंने हर उस चीज को माना है जिसका प्रत्यक्ष होता है, हर उस चीज को इग्नोर कर दिया जिसका प्रत्यक्ष नहीं होता। जब चार्वाक से आप ईश्वर की बात करेंगे कि साहब इस संसार का निर्माण तो ईश्वर ने किया है, चार्वाक कहेगा नहीं, ईश्वर ने नहीं किया, ये स्वभाव है, इन एटम्स का अपना नेचर है जिसके कारण ये इस संसार को बनाते हैं।
जब आप चार्वाक से पुनर्जन्म की बात करेंगे तो वो कहेंगे पॉसिबल नहीं है। जब आप चार्वाक से आत्मा की बात करेंगे तो चार्वाक कहेंगे आत्मा नहीं है, शरीर ही आत्मा है, देह आत्मवाद। कुछ लोगों ने, कुछ फिलोसफर्स ने कहा <clears throat> कि चार्वाक ने आत्मा को एक्सेप्ट किया है। कैसे? तो वहां पर कहा गया कि चार्वाक ने शरीर के साथ ही आत्मा को माना है। इट मीन्स उन्होंने आत्मा को इस शरीर से मुक्त है ऐसा एक्सेप्ट नहीं किया, इस शरीर में ही विद्यमान है ऐसा एक्सेप्ट किया है। वो ये नहीं कहते कि आत्मा अमर है, आत्मा अजर है, आत्मा शाश्वत है, आत्मा नित्य है, ऐसी आत्मा उन्होंने नहीं मानी। उन्होंने कहा जब तक मैं जिंदा हूं तब तक ही आत्मा है। मेरी आत्मा का अस्तित्व मेरे शरीर के कारण है और मेरे शरीर का अस्तित्व मेरी आत्मा के कारण है। देह आत्म, देह का अस्तित्व आत्मा के कारण और आत्मा का अस्तित्व देह के कारण, जिसको आप थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी कहते हैं, सापेक्षता का सिद्धांत। आत्मा की सापेक्षता शरीर के सापेक्ष में पढ़ रहा हूं और शरीर को आत्मा के सापेक्ष पढ़ रहा हूं, तब जाकर दोनों बैलेंस्ड हैं। तो चार्वाक ने कहीं ना कहीं आत्मा को तो एक्सेप्ट किया। चार्वाक का इंपॉर्टेंस क्या रहा, महत्व क्या रहा? चार्वाक ने सोसाइटी को प्योरीफाई करने की कोशिश की, सुधार करने की कोशिश की, एक रेवोल्यूशन लाने की कोशिश की। जितने भी आपके अंधविश्वास थे, सुपरस्टिशियस एक्टिविटीज जो होती थी, उन सबको खत्म करने की उन्होंने कोशिश की। नेगेटिविटी क्या रही? चार्वाक कभी भी ये समझा ही नहीं पाया कि वो चाहता क्या है। फॉर एग्जाम्पल, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम। आप जब प्रत्यक्ष की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं आप उसे एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि वास्तव में मैं क्या कहना चाहता हूं। जब आपने कहा कि बहुत सारे अणु हैं, आपस में मिलते हैं, संसार का निर्माण हो जाता है, तो ये तो काल्पनिक बातें हैं, क्योंकि मैंने किसी अणुओं को जुड़ते हुए प्रत्यक्ष नहीं देखा, ये तो कल्पनाएं हैं और आप कल्पनाओं के खिलाफ हैं। जब आप कहते हैं आकाश नहीं है क्योंकि उसका प्रत्यक्ष नहीं किया जा सकता, तो यह भी आपका एक अनुमान है, आइडिया है, और आइडिया को तो आप एक्सेप्ट नहीं करते। कंक्लूजन करूं तो चार्वाक बेसिकली जो समझाना चाहता था वो किसी ने समझा ही नहीं। मैंने चार्वाक पर पिछले लगभग दस सालों से स्टडी की है चार्वाक के ऊपर। चार्वाक जो समझाना चाहता था वो शायद किसी ने कभी समझा ही नहीं। जब चार्वाक कहता है प्रत्यक्षम किम प्रमाणम या प्रत्यक्ष ही एकमात्र ज्ञान है, तो उसमें वो ये नहीं कहता ये कंप्लीट नॉलेज है, वो ये कहता है कि प्रत्यक्ष ही ज्ञान की शुरुआत है, प्रत्यक्ष के द्वारा ही ज्ञान का प्रारंभ किया जा सकता है, उसकी स्टार्टिंग की जा सकती है। जैसे कि वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर आपके लॉक, बर्कले और ह्यूम कहते हैं, वही चीज चार्वाक कह रही है।
तो ये चार्वाक। सेकंड आते हैं आपके जैन दर्शन। जैन दर्शन भगवान ऋषभदेव ने शुरू किया और उनके बाद अलग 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 उनके आ, मैं कहूं कि जिन जो थे या जो ज्ञानी पुरुष थे वो आते रहे। चौबीसवां स्थान भगवान महावीर ने लिया। भगवान महावीर ने सबसे पहले इस विचारधारा को, इस आइडियोलॉजी को एक नाम दिया। उन्होंने कहा ये जैन है। तो ये बड़ी प्रीलिम्स में बड़ी कंफ्यूजन होती है। प्रीलिम्स में पूछा जाता है कि जैन दर्शन का नामकरण किसने किया, तो बच्चे ऋषभदेव लगाकर आ जाते। नहीं, ऋषभदेव जी ने प्रारंभ किया था, इस आइडियोलॉजी को शुरू किया था ऋषभदेव जी ने, लेकिन नामकरण जो था वो भगवान महावीर ने आकर किया। उन्होंने कहा कि ये जैन है, जिन्होंने जीत लिया अपनी इंद्रियों को, जिन्होंने जीत लिया अपने विचारों को, जिन्होंने जीत लिया अपने क्रियाकलापों को, जिन्होंने हर एक उस चीज पर नियंत्रण कर लिया जो आपको इस भौतिक संसार में फंसा सकती है। कछुए की तरह हमने अपने आप को कंट्रोल कर लिया, अपने हाथ पैर अंदर कर लिए, क्योंकि खतरा उन्हीं में था। तो भगवान महावीर ने कहा ये जो जिन की अवस्था है ये वही व्यक्ति प्राप्त कर सकता है जो जैन होगा, और जैन ही जिन के लायक है, और जो जिन को प्राप्त कर लेगा वही जैन है। तो भगवान महावीर ने इसे शुरू किया। जैन दर्शन के अंदर भी दो तरह की आपकी जो इंपॉर्टेंट philosophy है, इनकी एपिस्टेमोलॉजी जिसको आप ज्ञान मीमांसा कहते हैं, और एक इनकी है मेटाफिजिक्स जिसको आप तत्व मीमांसा कहते हैं। जब आप इनके मेटाफिजिक्स की बात करते हैं तो ये कहते हैं अनेकांतवाद, अनेक धर्म कम वस्तु। हर एक गतिविधि, हर एक क्रियाकलाप, हर एक घटना, हर एक इंसिडेंट जो भी आप देखते हैं वो जैसी दिख रही है वो कंप्लीट नहीं है। हाँ, क्यों? क्योंकि मेरी नज़र सीमित है, मैं लिमिटेड चीजें ही देख सकता हूं। मैं जिस देख रहा हूं <coughs> वो अपने आप में अनलिमिटेड है। आप मुझे देख रहे हैं लेकिन आप मुझे पूरा नहीं देख रहे हैं। पूरा मतलब छोटा सा एग्जाम्पल, आप मेरे पीछे वाला हिस्सा तो देख ही नहीं रहे हैं, तो मैं तो इनकम्प्लीट हो गया। लेकिन जैन दर्शन में कहा गया कि ये इसे इनकम्प्लीट नहीं कह सकते हैं। बेसिकली हम सभी ज्ञान के उस रास्ते पर चल रहे हैं जहां पर सभी का लक्ष्य शुद्ध, प्योरीफाई, कंप्लीट नॉलेज को अचीव करना है, लेकिन हम सभी रास्ते में चल रहे हैं। गलत कोई नहीं है यहां पर, लेकिन पूर्णतः सत्य भी कोई नहीं है। गलत कोई नहीं है। जैन दर्शन का अनेकांतवाद विश्व का एकमात्र ऐसा सिद्धांत है जो सभी को स्वीकार करने की बात करता है। मैंने क्या कहा? गलत कोई नहीं है।
सभी रास्ते में चलने वाले राहगीर हैं, सभी रास्ते में चलने वाले ट्रेवलर्स हैं। कोई पीछे है, कोई आगे है, कोई साथ में है, इतना ही फर्क है। किसी को थोड़ा, कोई दो दो कदम ज्यादा चल गया तो उसे थोड़ा ज्यादा ज्ञान है, कोई दो कदम पीछे है उसे थोड़ा कम ज्ञान है, लेकिन ज्ञान सभी को है। ज्ञान आपको भी है, ज्ञान मुझे भी है, ज्ञान सभी को है। तो अनेकांतवाद विश्व का एकमात्र ऐसा दर्शन बना जिसने समझाया कि ज्ञान अपने आप में पूर्ण नहीं है। हम जिसे अज्ञानी कह रहे हैं वो अज्ञानी नहीं है, उसके ज्ञान का नजरिया है, उसका देखने का तरीका है। वो अल्प ज्ञानी हो सकता है, अज्ञानी नहीं हो सकता। संसार में अज्ञानी नहीं होते हैं, अल्प ज्ञानी होते हैं। कम ज्ञान हो सकता है, अज्ञान नहीं हो सकता। तो फिर आपने कहा कि महाराज ज्ञान कैसे करेंगे? तो भगवान महावीर ने या जितने भी जिन हुए हैं उन्होंने फिर आपको इसकी व्याख्या करके समझाई। तो और उन्होंने समझाया अपना ज्ञान मीमांसा का सिद्धांत, जिसको आप स्यादवाद कहते हैं। स्यादवाद एक ऐसा सिद्धांत है जो कि अभी जैसे मैंने चार्वाक में कहा आपको सापेक्षता के कारण ज्ञान कैसे प्राप्त हो उसकी व्याख्या की जाती है। अब स्यादवाद में अपने आप में बहुत सारी बुक्स अलग-अलग चीजें लिखती है। कुछ बुक्स लिखती है कि यहाँ पर शाद का मतलब शायद है, कुछ बुक्स लिखती है यहाँ पर शाद का मतलब शाद नहीं है, शात है। शात जो है वो रिलेटिविटी को समझाता है, सापेक्षता की बात करता है कि आपके सापेक्ष मैं बैठा हूं, मेरे सापेक्ष आप बैठे हैं, तो ज्ञान सापेक्षता के कारण होता है, तो ये स्यादवाद है। मैंने कहा ये नहीं है, तो मैं देख रहा हूं तब मैं कह रहा हूं ये नहीं है, तो ये स्यादवाद का सिद्धांत दिया। स्यादवाद को सिद्ध करने के लिए इन्होंने अपने सात अलग अलग तरह के नय पैदा किए, सप्तभंग नय का सिद्धांत दिया। स्याद अस्ति, स्याद न अस्ति, स्याद अस्ति च न अस्ति, स्याद अस्ति च न अस्ति च अव्यक्तम, इस तरह के सात अलग अलग तरह के उन्होंने सिद्धांत दिए, जहां केवल आपको इतना समझना है स्याद अस्ति, स्याद न अस्ति, स्याद अव्यक्तम, ये तीन चीजें हैं। इन्हीं का बाद में हमने क्रम अलग अलग बना दिया, अस्ति, न अस्ति, अव्यक्तम, फिर अस्ति च न अस्ति, फिर अस्ति अव्यक्तम, फिर नस्ति अव्यक्तम, फिर अस्ति च अस्ति, नस्ति अव्यक्तम। इस तरीके से हमने सात अलग अलग परम्यूटेशंस बना दिए, जिनका लक्ष्य था कि ज्ञान किस तरीके से सापेक्षता से हमें हो सकता है, है नहीं है, संभावनाएं हैं, कैसे है कैसे नहीं है, वो सात अलग अलग तरह के हमने क्रम बना दिया। सबसे महत्वपूर्ण जैन दर्शन का बंधन और मोक्ष का सिद्धांत पढ़ लीजिएगा। जैन दर्शन कहता है कि बंधन कब होता है। कुछ लोग इसे गलत तरीके से पढ़ते हैं कि साहब कर्मों के कारण हमें बंधन आता है। नहीं, जब आपके कर्म इस भौतिक संसार को प्राप्त करने के लिए किए जाएं तो बंधन आता है। आपको इस अगर भौतिक संसार को ही प्राप्त करना है और आप इसीलिए कर्म करेंगे तो बंधन होगा, क्योंकि मोक्ष के लिए, कैवल्य के लिए भी कर्म तो करने पड़ेंगे। बिना कर्म के आपको मोक्ष कैवल्य कैसे प्राप्त होगा?
तो इस लाइन को सही कर लीजिएगा। कुछ बच्चे कहते हैं सर कर्मों के कारण बंधन आता है। नहीं, कर्मों के कारण बंधन नहीं, कर्मों से तो मोक्ष भी आएगा। कर्मों की दिशा क्या है, उस दिशा को तय कीजिए। जैन दर्शन कहता है इस भौतिक संसार, जब हमारे कर्म पुद्गलों की तरफ हों, इस मेटलिस्टिक वर्ल्ड की तरफ जाएं तो ये बंधन है। तो क्या किया जाए? तो इन्होंने कहा संवर और निर्जर, दो अवस्थाएं बताई। संवर, संवर जिसको मैं कहता हूं संवारना, जब मैं अपने आप को संवारता हूं, ठीक है, मीन्स जब मैं अपने आप को डेकोरेट कर रहा हूं, संवारना, मैं, मैं जस्ट रिलेट कर रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसा ही होता है, मैं जस्ट इसको रिलेट करने की कोशिश कर रहा हूं। संवर, इसको आप आउटर लेयर समझिए कि साहब मैंने अपने चारों तरफ एक आउटर लेयर बना ली ताकि बाहर से आने वाले किसी भी ऐसे भौतिक संसार के विचार जो मुझ पर अटैक करें और जिसके कारण मैं बंधन में गिरूं, तो उनसे इनको मैं दूर रख सकूं, तो उसके लिए मुझे संवर की अवस्था अपनानी पड़ेगी। निर्जर, जो पहले से विद्यमान विचार है मेरे अंदर इस भौतिक संसार के प्रति, उनको जब मैं खाली कर देता हूं तो निर्जर, मैं अंदर से भी खाली हो गया और बाहर से प्रोटेक्टेड हो गया, अब मुझे कोई बंधन पकड़ नहीं सकता। संवर और निर्जर, ये दो अवस्थाएं हैं जैन दर्शन की। अब इसके अंदर फिर अलग अलग स्टेजेस आती है, आप देखिएगा मेरे वीडियोस में बहुत सारे, भाव संवर, द्रव्य संवर, भाव निर्जर, द्रव्य निर्जर। भाव का मतलब है जब मैं सोचता हूं, द्रव्य का मतलब जब वास्तव में हो गया मेरे साथ। बस इतना सा समझ लीजिए आप। आपने सोचा कि आपका UPSC क्लियर हो गया, ये भाव है, सच में क्लियर हो गया, ये द्रव्य है, ठीक है। इसके अलावा जैन दर्शन में आप पुद्गल को जरूर देख लीजिएगा कि इन्होंने मेटलिस्टिक वर्ल्ड की कल्पना किस तरीके से की है, पुद्गल क्या है, उसके अंदर उन्होंने किस किस चीज़ों को माना है, समय को इन्होंने एक अलग कंटेक्स्ट में पढ़ा है, समय को अलग व्याख्या के साथ इन्होंने किया है। क्योंकि ये सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, मैं जस्ट रिवाइज मोड के अंदर आपको समझा रहा हूँ। बुद्ध दर्शन की तरफ चलते हैं। बुद्ध दर्शन जिसकी शुरुआत भी एक व्यक्ति ने करी और उस धर्म का निर्माण भी एक ही व्यक्ति ने किया और उसका प्रचार प्रसार भी एक ही व्यक्ति ने किया, भगवान गौतम बुद्ध ने। इन्होंने ही इसको तैयार किया, इन्होंने प्रचारित किया, इन्होंने प्रसारित किया, इन्होंने लोगों में फैलाया। भगवान गौतम बुद्ध ने बौद्ध दर्शन की शुरुआत की। बौद्ध कोई धर्म नहीं था, बौद्ध मानव की ज्ञान की एक अवस्था थी जिसको कोई भी प्राप्त कर सकता था। इन्होंने कहा कि ज्ञान के लिए वेद पढ़ने की आवश्यकता कहाँ है, किसने कहा वेद पढ़ने की आवश्यकता है, मैं आपको दूसरा रास्ता बताता हूं। तो इन्होंने अपना नया रास्ता समझाया, जिसको कुछ लोग कहते हैं कि ये आर्य सत्य के नाम से प्रसिद्ध हुए। चार आर्य सत्य जो हर एक व्यक्ति के जीवन में आते हैं, इन्हें पढ़ना चाहिए, इन्हें समझना चाहिए और इनको अगर आप पालन करते हैं तो आप बौद्ध बन सकते हैं, बुद्ध बन सकते हैं। इन्होंने दुख की घोषणा की, दुख है, दुख का कारण है, कारण है तो उसका कोई सॉल्यूशन भी होगा, अगर सॉल्यूशन होगा तो सॉल्यूशन कैसे होगा। ये चार अवस्थाएं चार आर्य सत्य कहलाई।
भगवान बुद्ध ने इसके बाद इनका फेमस कॉजेशन थ्योरी प्रत्यत्य समुत्पाद समझाया। प्रत्यत्य समुत्पाद एक अलग ही कंसेप्ट था। इससे पहले इंडिया के अंदर दो कंसेप्ट चला करते थे, एक था आपका सत्कार्यवाद और एक था असत्कार्यवाद। सत्कार्यवाद बात करता था नित्यता की, कंटिन्यूअस फॉर्म की बात करता है। असत्कार्यवाद कंटिन्यूअस फॉर्म की बात नहीं करता है, लेकिन प्रत्यत्य समुत्पाद इन दोनों की बात करता है। ये कहता है प्रोसेस तो कंटिन्यूअस है, लेकिन अवस्थाएं परिवर्तनशील है। जन्म और मरण तो ठीक है, ये तो कंटिन्यूअस हो गया, लेकिन अवस्थाएं बदलती रहेगी। तो प्रत्यत्य समुत्पाद परिवर्तनशीलता के ऊपर आधारित था। ना ही तो ये शाश्वतवाद की बात करता था सत्कार्यवाद की तरह, ना ही ये उच्छेदवाद की बात करता था असत्कार्यवाद की तरह, ये परिवर्तनशीलता की बात करता था, परिवर्तनशीलता की बात करता था। ये एक टाइम के बाद अवस्था बदल जाती है, जिसको आप खत्म कह रहे हैं वो खत्म नहीं है, वो परिवर्तन है, अवस्था बदल गई है। प्रत्यत्य समुत्पाद क्वेश्चन आता है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा बौद्ध दर्शन ने फिर बताया अनात्मवाद क्या है। इन्होंने कहा वैसी आत्मा नहीं है जैसी वेदों में लिखी हुई है, आत्मा का स्वरूप कुछ और है, ये नित्य नहीं है, ये शाश्वत नहीं है, ये परिवर्तनशील है। जैन बौद्ध दर्शन का एक और बड़ा फेमस सिद्धांत आता है आपका क्षणिकवाद। कंफ्यूजन है कुछ लोगों को कि साहब ये सिद्धांत भी भगवान बुद्ध ने दिया था, ये भगवान बुद्ध ने नहीं दिया था। क्षणिकवाद का सिद्धांत भगवान बुद्ध के जाने के बाद उनके फॉलोअर्स ने, उनके शिष्यों ने बनाया था, जो कि क्षणिकता की बात करते हैं, सर्वक्षणिकम, हर चीज क्षण में होती है, हर चीज क्षण में खत्म हो जाती है, क्षण में पैदा हो जाती है। लोगों ने कहा ये कैसे हो सकता है, ये तो बड़ा मजाक हो गया, संभव नहीं है ये तो। क्षणिकवाद ये नहीं कहता जैसा आप सुनते हैं। मैं तकरीबन सात आठ साल तक इसका अध्ययन किया बौद्ध दर्शन का, तो मैंने पाया कि क्षणिकवाद एक ऐसा सिद्धांत है जो कंप्लीटली साइंस के ऊपर बेस्ड है, विज्ञान के ऊपर यह आधारित है। मैंने कई बार समझाया हुआ, एक कमरे में अभी बहुत अंधेरा है, आप बल्ब जला दीजिए, क्या हो जाएगा? एक सेकंड में, एक क्षण के अंदर अंधेरा गायब, प्रकाश आया, अलग अलग समय पर नहीं, एक क्षण में। तो एक ही क्षण में मृत्यु है, एक ही क्षण में जन्म है। अंधेरा मर गया, प्रकाश पैदा हो गया। खाली ग्लास है, पानी डाल दीजिए, खालीपन मर गया, भारीपन पैदा हो गया। क्षणिकवाद। तो ये चार्वाक, जैन और बुद्ध। चार्वाक से अगर आप पढ़ें तो प्रत्यक्ष का सिद्धांत आपके लिए महत्वपूर्ण है। जैन दर्शन से आप पढ़ें तो बंधन और मोक्ष के सिद्धांत को जरूर पढ़ लीजिएगा, आ सकता है। बौद्ध दर्शन से आप पढ़ें तो आपका प्रत्यक्ष समुत्पाद और क्षणिकवाद को पढ़ लीजिएगा, आ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लेंगे सांख्य और योग दर्शन को। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।